प्रश्नावली 6.3 का प्रश्न सातवां कहता है, आकृति में त्रिभुज ए बी सी के शीर्षलंब ए डी और सी ई परस्पर बिंदु पी पर प्रतिच्छेद करते हैं। तो त्रिभुज ए बी सी के शीर्षलंब ए डी और सी ई बिंदु पी पर प्रतिच्छेद करते हैं। तो जो डी है, जो ए डी शीर्षलंब है यहाँ पर सी बी पर, तो डी पर नब्बे अंश का कोण बनेगा और सी ई जो ए बी पर शीर्षलंब है सी ई, यहाँ पर भी नब्बे अंश का कोण बनेगा, दोनों तरफ कोण बनेगा। इस तरफ भी नब्बे अंश का कोण बनेगा, इस तरफ भी नब्बे अंश का कोण बनेगा और उस तरफ भी और उस तरफ भी। तो यहाँ पर हमें तीसरा, यहाँ पर सातवां का तीसरा सॉल्व करना है। तो त्रिभुज ए ई पी समरूप त्रिभुज ए डी बी, ये हमें यहाँ पर सिद्ध करना है। तो देखते हैं त्रिभुज ए ई पी, त्रिभुज ए ई पी समरूप त्रिभुज ए डी बी के, यहाँ पर दो त्रिभुज हमें समरूप करना है। त्रिभुज ए ई पी समरूप त्रिभुज ए डी बी, तो यहाँ पर दिया गया है त्रिभुज ए बी सी के शीर्षलंब ए डी और सी ई परस्पर बिंदु पी पर प्रतिच्छेद करते हैं, ये हमें दिया है, हमें लिख देना है, सिद्ध करना है हमें त्रिभुज ए ई पी, त्रिभुज ए ई पी समरूप त्रिभुज ए डी बी, ये हमें यहाँ पर सिद्ध करना है। अब इसकी सीधे हम उपपत्ति कर लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर देखते हैं उपपत्ति में, तो दोनों त्रिभुज ले लेते हैं, त्रिभुज ए ई पी व त्रिभुज ए डी बी में, त्रिभुज ए ई पी व त्रिभुज ए डी बी में, त्रिभुज ए ई पी ए डी बी, तो यहाँ पर ले लीजिए दोनों त्रिभुज। अब यहाँ पर आगे देखते हैं तो जो कोण ई है वो कोण डी के बराबर है, कोण ई बराबर कोण डी, चूंकि दोनों नब्बे अंश हैं, ई पर भी नब्बे अंश यानी कि समकोण है और डी पर भी, चूंकि ए डी और सी ई सी लंब है तो ई पर नब्बे अंश है और डी पर नब्बे अंश है। और दोनों त्रिभुजों ए ई पी और ए डी बी में कोण ए है वो कोण ए उभयनिष्ठ है, कोण ए बराबर कोण ए, ये है यहाँ पर उभयनिष्ठ कोण। अब यहाँ पर दो कोण बराबर हो गए, तो यहाँ पर कोण कोण समरूपता से त्रिभुज ए ई पी त्रिभुज ए ई पी समरूप हो जाएगा त्रिभुज ए डी बी के, अतः त्रिभुज ए ई पी समरूप त्रिभुज ए डी बी, कोण कोण यानी कि एंगल एंगल समरूपता से। तो यहाँ पर ये प्रश्न सॉल्व होता है, तो आप इस प्रश्न को अच्छी तरह से नोट कर लीजिए।